Hi beautiful angels, welcome to the divine guidance. मेरा नाम Renu है और आज मैं लेके आई हूँ आप लोगों के लिए reading full moon in Libra जो आ रहा है 28 मार्च को। तो क्या होगी एनर्जीज और क्या आपके लिए बिग चेंज आ रही है और क्या आपको रिलीज करना है, क्या होंगी एंजल गाइडेंस। तो मेरे पास है यहाँ पर तीन पाइल्स। पाइल नंबर वन, आप कार्ड भी चूज कर सकते हो, पॉजिटिव एक्सपेक्टेशंस। ये मून स्टोन है, बहुत ब्यूटीफुल स्टोन है। सेकंड चलते हैं फीलिंग सेफ, सेकंड पाइल है फीलिंग सेफ और ये है कार्नेलियन। थर्ड पाइल है मेक म्यूजिक, या आप क्रिस्टल चूज कर सकते हो जो है सिट्रिन, अबंडेंस का क्रिस्टल। टाइम ले सकते हो, मेडिटेट कर सकते हो, पॉज कर सकते हो वीडियो को। तो मैं स्टार्ट करती हूँ pile वन के साथ। हाय pile वन, तो अगर आपने ये मून स्टोन चूज़ किया है, क्रिस्टल चूज़ किया है, या फिर आपने चूज़ किया है पॉजिटिव एक्सपेक्टेशंस, तो क्या आ रहा है इस फुल मून आपके लिए? क्या आप रिलीज कर रहे हो, क्या बिग चेंजेस आ रही हैं, क्या गाइडेंस है आपके लिए? पॉजिटिव एक्सपेक्टेशंस, आप इस एनर्जी में हो राइट नाउ कि बहुत सारी जो है ना, बहुत सारे हो सकता है कि बहुत ज़्यादा डार्क एनर्जी में हो, बहुत ज़्यादा पेन में हो, ट्रांसफॉर्मेशन में से गुजर रहे हो, बहुत कुछ चेंज आ रहा है, चेंजेस आ रही हैं, पर कहीं ना कहीं बहुत सारे चैलेंजेस हैं आपके लिए, बहुत सारे हर्डल्स हैं, पर फिर भी आपने कहीं ना कहीं अपनी पॉजिटिविटी को खोया नहीं है, अपनी स्पिरिट को, अपनी हिम्मत को खोया नहीं है और पूरी तरह से आप डिवाइन के ऊपर। आ, मुझे यहाँ पे पर्पल कलर ये भी दिखाता है कि कहीं ना कहीं आप बहुत ज़्यादा वाइज हो, बहुत ज़्यादा ग्रो करे हो स्पिरिचुअली और बहुत ज़्यादा पॉजिटिव हो। आपकी थर्ड आई भी बैलेंस्ड है और बहुत सारी आपकी डिवाइन से बहुत ज़्यादा होप है। आप उस उस होप को आपने खोया नहीं है, इसलिए आप बहुत ज़्यादा इन सब मुश्किलों के बावजूद, इन सब चैलेंजेस के बाद भी आप बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रह रहे हो। तो ये आपकी करंट एनर्जी हो सकती है pile नंबर वन। तो देखते हैं क्या बिग चेंजेस आ रही हैं आपके लिए। बहुत बहुत ब्यूटीफुल कार्ड है ये, मटीरियल हार्वेस्ट। तो मुझे लगता है यहाँ पे अबंडेंस, बहुत ज़्यादा अबंडेंस की आप वेट कर रहे थे। मुझे एम्परेंस की भी फीलिंग आ रही है, जैसे कोई जो है लेडीज़ मदर बनना चाहती थी, उनके लिए भी। अदरवाइज़ ये मटीरियल हार्वेस्ट बहुत सारे लोगों के लिए मटीरियल हार्वेस्ट है ये, बहुत सारी अबंडेंस आपकी तरफ भेजी जा रही है, क्योंकि आप एक बैलेंस बना पा रहे हो, क्योंकि आपने बहुत ज़्यादा पेशेंस रखी है, बहुत ज़्यादा होप रखी है, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रखी है, आप मैनिफेस्ट करते रहे हो, बहुत सारी मुश्किलों के बावजूद आपने वो हिम्मत नहीं खोई है, बहुत ज़्यादा काम किया है आपने, हार्ड वर्क किया है। तो वो मटीरियल हार्वेस्ट, वो धन आपकी तरफ भेजा जा रहा है। बहुत सारा आपको you know gift हो सकते हैं आपके लिए, मैनिफेस्ट हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा धन आपके रास्ते में आने वाला है। कोई नया नया जॉब हो सकती है आपके लिए, कहीं कईयों के लिए नया बिजनेस हो सकता है, या जो आपका करंट काम है उसमें आपको प्रमोशन मिल सकती है, या बहुत सारा जो ना फाइनेंसेस आपकी बढ़ सकते हैं एकदम से, बहुत सारे क्लाइंट आ सकते हैं। तो बहुत सारा धन आपके लिए मैनिफेस्ट हो रहा है इस फुल मून को। जो आठ नंबर होता है, आठ के बाद नाइन आता है, यानी कि आठ नंबर कर्मों का साइकिल, कर्मों का नंबर। तो आपने शायद बहुत सारे अच्छे कर्म किए हैं, उनका फल आपको मिलने वाला है इस नाइन नंबर के साथ। बहुत सारा बैलेंस आप क्रिएट कर पा रहे हो। <laughs> जस्टिस का card, Libra is all about justice. तो बैलेंस मैंने पहले भी बोल रही हूँ, यहाँ पे बिल्कुल एक बैलेंस चीज़ें दिखाई हैं दोनों तरफ कार्ड में। तो यहाँ पे आप बहुत ज़्यादा बैलेंस में आ रहे हो, इसीलिए ये धन जो है ना आपको मटेरियलिस्टिक धन, ये धन धान्य <laughs> आपकी तरफ भेजा जा रहा है। काम किया है आपने, आप बहुत ज़्यादा स्टैंड आउट कर रहे हो यहाँ पे। इतना कुछ होने के बावजूद इस डार्क एनर्जी में भी आपने काम करना नहीं छोड़ा, कर्म करना नहीं छोड़ा, उस जिसका फल आपको मिलने जा रहा है इस फुल मून। <laughs> और नेक्स्ट क्या है आपके लिए, क्या रिलीज कर रहे हो? थर्ड आई चक्रा रिलीज कर रहे हो वो सारे old beliefs, old pattern, old cycles, वो सारे आप रिलीज कर रहे हो जो आपको और सर्व नहीं करते। हो सकता है कई लोग भी हो सकते हैं आपके रिलेशनशिप में जिनको आप रिलीज कर रहे हो। तो you know वो पुरानी, वो स्टक एनर्जी, वो क्लटर फ्री करना, बहुत सारा डोनेट करना, डोनेशन कर देना, वो कपड़े, वो मटेरियल जो आपको नहीं चाहते, <laughs> जो आप नहीं चाहते हो, जो आप यूज़ नहीं कर रहे हो, उनको डोनेट कर देना। वो गाइडेंस को सुनना, जो गाइडेंस आपको थर्ड आई के थ्रू जो है डिवाइन भेज रही है। मैंने थर्ड आई की यहाँ पे भी बात की थी, तो वो जो गाइडेंस आपको मिल रही है उसको आप फॉलो कर रहे हो। तो यहाँ पे आप रिलीज कर रहे हो पुराने बिलीफ्स को, ओल्ड बिलीफ्स को, ओल्ड क्लटर को जो आपके आसपास जो है चीज़ें हैं जो आपको नहीं चाहिए, वो कपड़े, वो एनर्जी, वो ओल्ड एनर्जी, वो स्टक एनर्जी, वो रोना धोना, <laughs> वो सब आपको नहीं चाहिए, वो निकाल रहे हो अपनी ज़िंदगी से। इसलिए ये जो अबंडेंस आपकी लाइफ में आ रही है, ये अबंडेंस भी है और ये जो जस्टिस, ये बैलेंस जो है आप क्रिएट कर पा रहे हो, वो क्लीन एनवायरनमेंट जो है ना, साफ सुथरा एनवायरनमेंट, बहुत जिसमें एक योगी की तरह रहना, बस जो चाहिए वो थोड़ी सी चीज़ों के साथ गुजारा करना और you know simple living high thinking वाली थॉट के साथ आगे बढ़ रहे हो आप। इस गाइडेंस को फॉलो करते हुए आप एक साइकिल को पीछे छोड़ रहे हो, टेन नंबर एक साइकिल ख़त्म कर रहे हो, चेंज लेके आ रहे हो, अपनी थॉट प्रोसेस में चेंज लेके आ रहे हो, अपने रहने सहने में, अपने जीने में, प्यार करने में, you know वो सारी काम करने में, उस सब में आपका जो चेंजेस आ रही हैं, ये व्हील जो है ना आगे घूम रहा है, यानी कि जो भी आपने वो ख़त्म किया, बहुत कुछ झेला, तो ये व्हील कईयों के लिए स्टक हुआ हुआ था, कहीं पे खड़ा था ये, तो उसमें चेंज आ रही है इस फुल महीने। दोनों ही व्हील ऑफ फॉर्च्यून, ये दोनों ही कार्ड जो है ना मेजर अरकाना कार्ड है। नेक्स्ट कार्ड है prince of chalices. Prince of chalices यानी कि सेल्फ लव, इन सबसे निकल जाना, वो रोने धोने, वो लोगों को अटेंशन देने, लोगों के you know toxic लोगों के ऊपर एनर्जी वेस्ट करने से जो आपका फ़ायदा उठाते हैं, मतलब के लिए आपका रिश्ता रखते हैं, उनसे निकल जाना और ख़ुद को प्यार करना सीख जाना, डिवाइन के साथ कनेक्ट हो जाना, बहुत सारा खुद को प्यार करना, उस शांति को अचीव कर लेना जो आप शायद बहुत देर से मैनिफेस्ट करने की कोशिश कर रहे थे, उस विजडम के साथ कनेक्ट कर पा रहे हो जो विजडम आपके पास है। तो ये नई शुरुआत प्रिंस जो है ना सीख रही है, सीख रही है वो किस तरह से शांति मेंटेन कर सकती है, किस तरह से उस विजडम को यूज़ कर सकती है, किस तरह से खुद को प्यार कर सकती है, किस तरह से वो शांति बना के रख सकती है अपने जीवन में, अपने आसपास, किस तरह वो अपनी अपनी आप खुद का केयर कर सकती है, अपनी अपनी हेल्थ का, किस तरह से खुद को प्यार कर सकती है, किस तरह से वो मैसेज, यहाँ पे बर्ड्स नज़र आ रहे हैं, वाइट बर्ड्स जो मैसेंजर हैं, Divine Guidance मिल रही है जिनसे उसको, और जो है उसको शांति दे रहे हैं बहुत, नेचर से कनेक्ट करना, हील करना, वो विजडम को यूज़ करना जो उसको आ, मिल रही है। तो ये रिलीज़ कर रहे हो आप किसी ओल्ड साइकिल को। कईयों के लिए बड़ा कार्मिक साइकिल हो सकता है, कईयों के लिए छोटा, इसलिए जस्टिस का कार्ड भी है यहाँ पे, जस्टिस मिल रही है आपको। कईयों को कोर्ट केस हो सकता है, उससे भी निजात मिल रही है आपको। और कईयों के लिए ये छोटा साइकिल, जैसे एक सिर्फ किसी एक पुराने जो साइकिल कोई पुरानी एनर्जी में फंसे हुए थे उससे बाहर निकल आना, कुछ नया सीख लेना, विजडम गेन कर लेनी, क्यों मैं इस एनर्जी में थी, क्यों फंसी हुई थी यहाँ पर, इसलिए क्योंकि वहाँ से कुछ चीज़ों को रिलीज़ करने की ज़रूरत है। तो वो Divine Guidance जो आपको थर्ड आई के थ्रू दी जा रही है, आप उसको फॉलो करके वो रिलीज़ कर रहे हो अपनी लाइफ में, जो आपको रिलीज़ करने की ज़रूरत है इस फुल मून पर।
देख लेते हैं आपके लिए क्या है angel guidance, overcoming difficulties. Archangel Jeremiel, the worst is now behind you, behind you and you're surmounting any previous challenges. मैंने पहले ही बोला ये डार्क जहाँ पे बैठे हुए हैं ना आप, डार्कनेस वो जा रही है इस फुल मून को आपके लाइफ में से फॉर एवर, और यहाँ पहुँच रहे हो आप। देख रहे हो कितनी खूबसूरत लग रही है वो लड़की, सीख गई है वो अपने आप को प्यार करना, अपने आप को अटेंशन देना, अपने आप को टाइम और एनर्जी देना, खुद की you know खुद को प्यार करना और भगवान को प्यार करना। भगवान ही सिर्फ ऐसे हैं या आपके पेरेंट्स ही ऐसे हैं जो आपको अनकंडीशनल लव करते हैं, जिसमें कोई भी you know ज़रूरत, कोई भी जो है फ़ायदा नहीं उठाता जिस प्यार में, अनकंडीशनल लव। तो नेक्स्ट देखते हैं मेरे लिए आ, मेरे पास एक और कार्ड है पाइल वन आप लोगों के लिए, peace, Archangel Chamuel. Peace comes from remembering that only love is real love. तो पीस तभी आ जाती है जब आप प्यार करना, प्यार के सही मायने सीख जाते हो। आप सही मायने में खुद को प्यार करना और अपने भगवान को प्यार करना, वो ही प्योर लव है। वो जब सीख जाते हो आप तो खुद ही जो है ना पीस क्रिएट हो जाती है। यहाँ पे अगेन बर्ड्स, बर्ड्स, फैदर्स, बहुत ज़्यादा एंजल्स की एनर्जी है यहाँ पर। तो एंजल से कहीं ना कहीं आप कनेक्ट कर पा रहे हो। यहाँ पे भी वाइट बर्ड्स हैं, आपको फैदर मिल सकते हैं, साइन मिल सकते हैं आपको। अगले आने वाले दो हफ्तों से लेके चार हफ्तों तक आपको काफ़ी सारे एंजल से साइन मिल सकते हैं। बहुत ज़्यादा पीस आप फील कर सकते हो अपने मन में, प्यार, प्यार से भर जाना, वो विजडम से भर जाना, वो थर्ड आई जो गाइडेंस आपको दी जा रही है बहुत ज़्यादा। कईयों के ये स्पिरिचुअल गिफ्ट हो सकते हैं जो ओपन हो रहे हैं। थर्ड आई जो है ओपन हो रही है, क्लियर क्लियर सेंटिएंट, वो सारी तरह के क्लियर्स जो हैं ओपन हो रहे हैं। कईयों के लिए वन हो सकता है, कईयों के लिए दो तीन, बहुत सारे क्लियर्स हो सकते हैं, वो आपके ओपन हो सकते हैं जो आपको ये अबंडेंस क्रिएट करके दे सकते हैं। इन स्पिरिचुअल गिफ्ट को यूज़ करके, लोगों की हेल्प करके, लोगों को हील करके आप ये बहुत सारी अबंडेंस क्रिएट कर सकते हो अपने आप को। तो जो आपने अच्छे कर्मा किए वो आपको डिवाइन यहाँ पे जस्टिस दे रहा है, आपको जस्टिस देने आया है, आपको आपके गिफ्ट देने आया है जो आपको डिजर्व करते हो। तो बस आपको जो है ना वो रिसीविंग वाले मोड पे रहना है, you know receiving वाले मोड पे रहना है आपको, ग्रेटफुल रहना है जो भी आ रहा है आपकी तरफ, ईगो में नहीं जाना है प्लीज़। लिखना है, जर्नल में लिखना है, ग्रेटिट्यूड जर्नल में आपको रोज लिखना है कि क्या मिला है आपको, क्या मिल रहा है, क्या आ रहा है। कृष्णा के लिए लिख सकते हो, I am so thankful जो भी कृष्णा आपकी लाइफ में भेज रहा है, एंजल्स आपकी लाइफ में भेज रही हैं। So thank you, thank you so much for watching. हाँ, एक हिडन ट्रुथ देख लेते हैं आपके लिए, पता नहीं मुझे एकदम से लगा कि ये देखना चाहिए मुझे। Pile नंबर वन, क्या है आपके लिए हिडन ट्रुथ?
You know moon की एनर्जी, वो सीक्रेट <laughs> जो छुपा हुआ है आपसे, तो वो देख लेते हैं। Again love, wow. Pile number one. When you truly love yourself, you love God. When you hate yourself, you hate God. <laughs> कितना जा रहा है ये डिफिकल्टी से निकल के वो प्यार, वो पीस वाली एनर्जी में आ रहे हो आप। कितना ब्यूटीफुल कार्ड है जो इस पूरी पाइल के साथ जा रहा है। Pile number one. Thank you, thank you, thank you so much for watching pile number one. Please like share subscribe जरूर करें मेरे चैनल को और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ कि आपको ये रीडिंग कैसी लगी है। और अगर आपको पर्सनल रीडिंग चाहिए, आप या टैरो सीखना चाहते हैं मुझसे, तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं angelguidance2020@gmail.com पर। ये एड्रेस, ईमेल एड्रेस हमेशा ही मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया होता है। Thank you, thank you, thank you so much again. Thank you so much for watching and bye for now. तो चलते हैं pile 2 की तरफ। हाय pile 2, तो अगर आपने कार्नेलियन चूज किया है जो है सैक्रल चक्रा के लिए, या फिर आपने ये कार्ड चूज किया है जो है फीलिंग सेफ। अगेन ये जो सैक्रल चक्रा का स्टोन है और ये सेल्फ एम्पावरमेंट का, खुद को सेफ समझना, अपनी पावर में आना, अपने कैसल की रानी बन जाना, you know खुद की लाइफ के लीडर बन जाना, किसी के कंट्रोल में ना रहना, खुद की लाइफ के लीडर बनना, खुद की लाइफ को चलाना। ये वो रानी है, क्वीन ऑफ सोर्ड्स लग रही है, स्वॉर्ड है उसके हाथ में। तो कोई भी अगर उसके रास्ते में आएगा जो उसको धोखा देगा, उसको कंट्रोल करने की कोशिश करेगा, उसकी फैमिली को नुकसान पहुंचाएगा, उसको काटने, काटना, <laughs> उस एनर्जी को काट देना, ये वो फीलिंग सेफ है। तो आप कहीं जो है अपने आ, घर खरीदना चाहते हैं, अपना घर लेना चाहते हैं, या फिर एक स्टेबिलिटी ढूंढ रहे हैं, सेल्फ एम्पावरमेंट में जा रहे हैं, सैक्रल चक्र आपका हील हो रहा है, क्रिएटिविटी हील हो रही है आपकी, ये ट्रांसफॉर्मेशन हो रही है आपकी, उस ट्रांसफॉर्मेशन से आप में बहुत बड़ा बदलाव आया है। तो कहीं ना कहीं अगर आप बहुत ज़्यादा क्राइंग बेबी बने हुए थे या लॉस्ट कर गए थे अपनी ताकत को, पावर को, क्योंकि लोगों ने आपके ऊपर you know वो राज किया, <laughs> लोगों ने आपकी पावर के ऊपर राज किया, तो वो कहीं ना कहीं खो दी थी आपको अब्यूज या ट्रॉमा की वजह से। उससे आप बाहर निकल के you know queen of sword बन गए हो। वो काट देना सबको जो आपको, आपकी एनर्जी को डिजर्व नहीं करते हैं, जो सिर्फ जो है ना कंडीशनल लव करते हैं आपके साथ, प्यार करते हैं, ज़रूरतों के लिए प्यार करते हैं आपके साथ, उन लोगों को अपनी ज़िंदगी में से काट देना। तो ये वो एनर्जी मुझे लग रही है। उनको काटने के बाद feeling safe, you know feeling in the power.
तो वो आप अपनी कैसल की रानी बनने वाली हो। ये एनर्जी है आपकी कि आप पावर बहुत ज़्यादा स्ट्रांग फील करोगे। तो इस फुल मून में pile 2, इस फुल मून क्या आप बिग चेंजेस आ रही हैं आपके लिए pile 2? तो फर्स्ट है फर्म फाउंडेशन। ये फाउंडेशन फीलिंग सेफ, ये पीछे कैसल दिखाई हुई है, again stability, number 4 stability का, घर का, अबंडेंस का, जो स्टेबिलिटी पैसे से आती है, स्टेबिलिटी घर से आती है, you know वो चार दीवार वो क्रिएट करनी, वो सेफ प्लेस कर, क्रिएट करना खुद के लिए, बिग चेंज आप ये आ रही है आपकी लाइफ में। आपका रूट चक्रा जो है हील हो रहा है। इस रूट चक्रा की वजह से जो है ना आप पूरी तरह जो स्टेबल फील करोगे, सेफ फील करोगे, आप अबंडेंस फील करोगे। Again number 4 pile 2, the emperor. आप देख सकते हो खुद के रियासत के आप खुद राजा बनने वाले हो। वो स्टेबिलिटी, वो स्ट्रांग, वो स्ट्रेंथ, अपनी पावर को बैक लेना, अपनी पावर को बैक ले रहे हो आप, वो मस्कुलाइन एनर्जी। तो कहीं ना कहीं हम लोग जब फेमिनाइन एनर्जी में होते हैं, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा रोना धोना, emotional, you know trauma, abuse, हम लोगों को वीक समझते हैं लोग और अब्यूज़ करते हैं, तो उससे कहीं ना कहीं आप बाहर आके अपनी पावर दिखाने वाले हो, ये अपनी जो है पावर बैक लेने वाले हो, एम्परर बनने वाले हो आप, अपनी रियासत के आप खुद राजा बनने वाले हो। एम्परर तो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग, बहुत ज़्यादा mature, powerful person. Stability, number 4, number 4। ये जो सिंहासन भी है ना, ये पत्थर का, ये पीछे कैसल भी दिखाई हुई है ना, बहुत ज़्यादा स्ट्रांग, बहुत ज़्यादा जो स्टेबिलिटी है ना, इस बार जो है आपकी स्टेबिलिटी बनने वाली, बहुत ज़्यादा स्ट्रांग, बहुत ज़्यादा पावर में आना किसी का। नेक्स्ट, क्या रिलीज करने की ज़रूरत है आपको? Pile 2, शैडो, अपनी शैडो सेल्फ को आपको रिलीज करना है। कौन सी है आपकी शैडो सेल्फ, वो आपको पूछना है। कौन सी है आपकी डार्क साइड, खुद को पूछिए वो। ये आपको रिलीज करने की ज़रूरत है इस फुल मून। फुल मून को हम लोग रिलीज करते हैं और न्यू मून को हम लोग नया साइकिल शुरू करते हैं, न्यू बिगनिंग करते हैं। तो ये शैडो किस चीज़ की शैडो सेल्फ, वो चीज़ें जो आपको सर्व नहीं करती, वो लोग जो आपको सर्व नहीं करते, वो एनर्जीज जो आपको सर्व नहीं करती, वो लेजीनेस, वो ओवर इंडल्जेंस, वो बहुत ज़्यादा गलत खाना पीना, बहुत ज़्यादा सोना, लेजीनेस, बहुत ज़्यादा टीवी वॉच करना, बहुत ज़्यादा मीडिया पे बैठे रहना, कौन सी ऐसी शैडो सेल्फ है जिसको आपको उतारने की ज़रूरत है?
से निकलने की ज़रूरत है। क्या कर रहे हो आप? कौन सी आपकी वो आदत है, बैड हैबिट है जो आपकी एनर्जी को ड्रेन करती है, जिससे आपको निकलने की ज़रूरत है उस शेडो सेल से। जैसे मेरे लिए तो है ये आ, <laughs> मुझे रोज अर्ली उठना होता है लेकिन मैं उठ नहीं पाती हूँ तो ये मेरे लिए लेजीनेस। तो क्या है आपकी सोल की डार्क साइड, उससे आपको बाहर निकलना। दोनों ही मेजर अरकाना कार्ड है। तो बहुत बिग चेंज आने वाली है आपके लिए pile 2, जिसकी शायद आप बहुत देर से वेट कर रहे थे। ये रिलीज आपको करने की ज़रूरत है। अगर इस पोजीशन में जाना चाहते हो, बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है एम्परर की, बहुत ज़्यादा स्ट्रांग, बहुत ज़्यादा पावरफुल एंड बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिबल। तो वो रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको अपनी ज़िंदगी की उठाने के लिए आपको इससे, इस डेविल एनर्जी से बाहर निकलना है, वो जो आपको ड्रेन कर रही है। अपने अपनी रूट चक्र के ऊपर आप काम कर सकते हो फर्म फाउंडेशन के लिए, उसको हील कर सकते हो आप रूट चक्रा के लिए भी, और जो है सेक्रल चक्रा के ऊपर भी। सेल्फ एम्पावरमेंट, खुद की पावर को समझना, पावर में आना। यहाँ पे पास उसके पास स्वॉर्ड है, यहाँ पे वॉन्ड जैसा नजर आ रहा है। खुद की पावर में किस तरह से आना, ये दोनों चक्रास को हील करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और डेफिनेटली रिलीज करना इस एनर्जी को, इस डेविल एनर्जी को अपनी ज़िंदगी से बाहर करना। कौन सी है आपकी डार्क साइड जो आपके आगे बढ़ने में, आपकी ग्रोथ में, आपकी स्पिरिचुअल ग्रोथ में, आपकी पर्सनल ग्रोथ में या अबंडेंस में जो हेल्प नहीं कर रही है आपको, उससे आपको बाहर निकलने की ज़रूरत है। लास्ट कार्ड देखते हैं आपके लिए, लास्ट नहीं, हाँ, second last, patience. Angel guidance है आपके लिए, Archangel Jophiel, your dreams are blooming more rapidly than you realise, still they need nurturing and patience. जब तक आप अपने ऊपर काम कर रहे हो, ये रिलीज कर रहे हो, अपना चक्रा हील कर रहे हो, लेकिन आपको पेशेंस रखनी है, पेशेंस रखनी है, अपने ड्रीम्स को नर्चर करना है और पेशेंस रखनी है, क्योंकि डिवाइन टाइमिंग के साथ ही सब कुछ होने वाला है। तो उस चीज़ के लिए आप वेट कर सकते हैं, पेशेंस रख सकते हैं, प्रेयर्स कर सकते हैं। कभी भी आप फोर्स नहीं कर सकते डिवाइन टाइमिंग को। तो pile 2 देख लेते हैं आपके लिए क्या हिडन ट्रूथ क्या है, वो देख लेते हैं आपके लिए। लास्ट कार्ड आपके लिए देख लेते हैं, हिडन ट्रूथ।
There is no need to pay a price for your happiness. या आपने बहुत ज़्यादा शायद अपनी ज़िंदगी को दूसरों के हवाले किया, उनको अपनी ज़िंदगी का you know king बना के रखा, अथॉरिटी दी उनको अपनी ज़िंदगी की। आपको लगा कि यही हैप्पी रहने का जो है ना, यही तरीका है, दूसरों को अपनी लाइफ सौंप देना, खुद की हैप्पीनेस की केयर करे बिना जो है दूसरों को अपनी टाइम और एनर्जी दे देना बहुत ज़्यादा। तो ये there is no need to pay a price for your happiness. अपनी पावर बैक लीजिए, खुद के एम्परर बनिए। कोई हैप्पीनेस के लिए कोई प्राइस देने की जरूरत नहीं पड़ती है। So thank you, thank you, thank you so much for watching pile two. अगर आपके साथ रेजोनेट करती है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें मेरे चैनल को। कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको ये रीडिंग कैसी लगी है। और अगर आपको टैरो सीखना है मेरे से लेवल वन, टू या थ्री, और या फिर आपको पर्सनल रीडिंग चाहिए तो आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं angelguidance2020@gmail.com पर। ये हमेशा ही ईमेल एड्रेस मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया होता है। Thank you, thank you, thank you so much for watching and bye for now. तो चलते हैं pile थ्री की तरफ। हाय pile थ्री। तो अगर आपने सिट्रीन स्टोन को यूज़ किया है, चूज़ किया है, सॉरी, जो है सोलर प्लेक्सस चक्रा का, सन की एनर्जी, हैप्पीनेस, क्रिएटिविटी की एनर्जी, तो आपके लिए है ये फर्स्ट कार्ड मेक म्यूजिक। तो ये आपकी करंट एनर्जी हो सकती है। आपको अपनी म्यूजिक के ऊपर, अपनी क्रिएटिविटी के ऊपर काम करने की ज़रूरत है, कुछ नए स्किल गेन करने की ज़रूरत है, कुछ नया सीखने की ज़रूरत है। अगर आपको लगता है कि आप कॉन्फिडेंट नहीं हो अपनी क्रिएटिविटी को लेके, तो अपने स्किल्स को लेके, तो आप सीखिए और उसमें मास्टरी कीजिए। नॉलेज और इन्फॉर्मेशन कभी भी ज़ाया नहीं जाती है, वो कभी भी आपके लाइफ में हमेशा ही आपकी हेल्प करती है आगे बढ़ने के लिए, आपकी ग्रोथ के लिए। तो कभी भी किसी भी एज में हिचकिचाइए मत। बुक्स रीड करना, नॉलेज गेन करना, कोर्सेज करना, ऑनलाइन कोर्सेज करना, कुछ भी जो आपकी नॉलेज, आपकी विजडम को बढ़ा सके, उससे पीछे कभी भी नहीं हटना चाहिए हम लोगों को। तो कहीं ना कहीं आपको यहाँ पे मैसेज है, आपको म्यूज़िक के ऊपर काम करने की ज़रूरत है। कईयों के लिए ये हो सकता है कि आपके ये फ्रिक्वेंसी जो है म्यूज़िक की किसी तरह की, वो आपके लिए हीलिंग का काम कर सकती है। तो अगर आप हीलिंग प्रोसेस में हो, आप म्यूज़िक सुनते हो, तो आपको फिगर आउट करना है कि म्यूज़िक की कौन सी फ्रिक्वेंसी है जो आपको हील करने में बहुत ज़्यादा आपकी हेल्प कर रही है। जैसे मैं healing ball, sorry singing bowl use करती हूँ हीलिंग के लिए, एनर्जी क्लियरिंग के लिए। तो किस तरह की ऐसा म्यूज़िक है वो जानने की आपको कोशिश करनी है या वो ढूंढना है जो आपकी, आपकी हीलिंग के लिए भी हेल्प कर सकता है। और कईयों को लिटरली अपने म्यूज़िक स्किल के ऊपर काम करने की ज़रूरत है। वीडियोस बनाइए, पहले सीखिए, कॉन्फिडेंस गेन कीजिए और उसके बाद आप वीडियोस बना सकते हो। तो कहीं ना कहीं म्यूज़िक आप लोगों के लिए बहुत हेल्पफुल हो सकता है। कईयों का मुझे लग रहा है जो इंट्यूटिवली अपनी इंट्यूशन के साथ कनेक्ट करना चाहते हैं, उनके लिए भी ये म्यूज़िक वाली फ्रिक्वेंसी या फिर अल्फ़ा बीटा वाली फ्रिक्वेंसी आप ढूंढ सकते हो यूट्यूब पर, या फिर किसी तरह का एक तरह का म्यूज़िक जो है ना आपको बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करता है, इंट्यूटिवली जो है ना आपको कनेक्ट करता है आपकी इंट्यूशन के साथ। या कई लोग जो है म्यूज़िक से मैसेजेस मिलते हैं उनको जब वो म्यूज़िक सुन रहे होते हैं, तो सबके लिए डिफरेंट डिफरेंट तरह से म्यूज़िक जो काम करता है। पर डेफिनेटली म्यूज़िक जो है बहुत ज़्यादा you know loving energy है, हीलिंग एनर्जी है, जिसको हर एक की लाइफ में होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। क्या बिग चेंजेस आ रही हैं आपके लिए pile 3 इस फुल मून जो लिब्रा में आ रहा है 28 मार्च को। बेस चक्रा, बेस चक्रा है स्टेबिलिटी का, सेफ्टी का, सिक्योरिटी का, स्टेबिलिटी का, जिसके ऊपर आपको हील करने की ज़रूरत है या आपका हील हो रहा है, न्यू बिगनिंग हो रही है उससे कुछ related. Ten again, ten of pentacles again जो है नंबर 1, 10 में भी 1 है और यहाँ पे भी 1 है। कईयों के लिए ये म्यूजिक जो है ना काफ़ी सारी अबंडेंस लेके आ सकता है आपके लिए, बहुत ज़्यादा विजडम, अबंडेंस, पेंटिकल्स की एनर्जी, वो हैप्पी एनर्जी, वो अबंडेंस की एनर्जी, बहुत सारी खुशियाँ, बहुत सारा पैसा, बहुत सारा धन धान्य से भरपूर हो जाएंगे। तो कईयों के लिए ये स्पिरिचुअल गिफ्ट हो सकता है जो आपके लिए ओपन हो रहे हैं इस बेस चक्रा के साथ। तो अगर आप अपनी आ, मैंने पहले शायद बात की है, अगर आप अपने म्यूजिक को, अपने टैलेंट को लेके इनसिक्योर फील करते हो कि आपको अबंडेंस क्रिएट कर पाएगा या नहीं कर पाएगा, तो आपको बेस चक्रा पे ऊपर उसको छोड़ना नहीं है, अपनी टैलेंट को नहीं छोड़ना, उसके ऊपर काम ज़रूर करना, उसको निखारना है और कोर्सेज करने हैं और कोर्सेज कर सकते हो, आप सीख सकते हो, लेकिन डाउट नहीं करना अपने टैलेंट के ऊपर। ये टैलेंट अगर आपको दिया गया है ना, उसका कोई रीज़न है, हो सकता है आपका ये सोल पर्पस हो कि आपको लोगों को हील करना है अपने म्यूजिक के थ्रू, आपको एंटरटेन करना है लोगों को, तो ये आपका सोल पर्पस भी हो सकता है, लाइफ पर्पस हो सकता है आपका। ये जो है अबंडेंस डेफिनेटली आप क्रिएट कर पाओगे। पेंटिकल्स की एनर्जी, हैप्पीनेस की एनर्जी, वो अबंडेंस, अबंडेंस हेल्थ की, वेल्थ की, विजडम की, वो अबंडेंस मुझे नजर आ रही है। न्यू बिगनिंग है, तो प्लीज़ कुछ ना कुछ कीजिए। ये आपकी क्रिएटिविटी के बारे में है, सबके लिए म्यूज़िक नहीं हो सकता, कईयों के लिए किसी भी तरह की और ड्राइंग, पेंटिंग किसी भी तरह की है, You know interior decoration किसी भी तरह की क्रिएटिविटी हो सकती है जो उनके लिए अबंडेंस क्रिएट कर कर सकती है स्टेबिलिटी क्रिएट कर सकती है। अगर आप स्टेबिलिटी को लेके या जॉब ढूंढ रहे हो, वो मिल नहीं रही है, आप बहुत ज़्यादा दुखी हो, यहाँ पे अपने बेस चक्र पे काम कीजिए, अपनी क्रिएटिविटी के ऊपर काम कीजिए, क्योंकि वही आपके लिए अबंडेंस लेके आने वाली है। क्या होता है कि हम लोग जॉब को ढूंढते रहते हैं, ढूंढते रहते हैं और भगवान को भी कई बार कोसते रहते हैं, लेकिन उसका रीज़न ये होता है कि आपको कोई जॉब में नहीं डाला जा रहा नाइन टू फाइव, क्योंकि आपको अपनी क्रिएटिविटी के ऊपर काम करना है, अपने लाइफ पर्पस के ऊपर काम करना है और वही आपके लिए पेंटिकल्स लेके आएगी, वही क्रिएटिविटी आपके लिए पेंटिकल्स लाने का काम कर सकती है। और क्या रिलीज करना है आपको? रिलीज करना है आपको अपने हार्ट चक्रा को हील करना है। तो पास्ट में अगर बहुत कुछ हुआ, यानी कि फाइव ऑफ कप्स के बाद ये सिक्स ऑफ कप की मुझे एनर्जी नजर आ रही है, तो पास्ट की वो you know three of swords वाला वो पेनफुल एनर्जी जो हार्ट से रिलेटेड है उसको रिलीज करने की ज़रूरत है। उस मेमोरीज में नहीं डूबे रहना, पास्ट को पास्ट में रहने देना है। वो इमोशनल एनर्जी, पानी, बहुत सारा पानी, उस इमोशनल एनर्जी को रिलीज करने की ज़रूरत है जिससे आपका हार्ट चक्रा ओपन होगा। हार्ट चक्रा ओपन जितना होगा उतना ही आप अपनी क्रिएटिविटी से कनेक्ट कर पाओगे, डीपली कनेक्ट कर पाओगे। तो कहीं ना कहीं वो आ, <laughs> मुझे कई मूवीज़ में बोलते हैं ना कि किसी को गाना नहीं पसंद आया जजेस को, तो कोई कंटेस्टेंट जाता है वो देने के लिए, <laughs> पार्टिसिपेट करता है किसी कॉन्टेस्ट में, तो जजेस बोलते हैं कि फीलिंग नहीं है। तो ये शायद आपका पास्ट ऐसा रहा है जिसने आपको वो फीलिंग दी है जिससे आप ये म्यूज़िक जो है ना अपने पूरे सोल से, पूरी फीलिंग्स के साथ गा सको, <laughs> सिंग कर सको। तो वो कहीं ना कहीं आपके ऐड हो गया है आपकी ज़िंदगी में, इसको एक्सप्रेस करना, म्यूज़िक के थ्रू एक्सप्रेस करना है इन इमोशंस को। लेकिन इस पास्ट की वजह से आपको अपने प्रेजेंट और फ्यूचर को खराब नहीं करना है, इसमें से निकलिए, पास्ट को पास्ट में रहने दीजिए, live in the present and think about future. Future के लिए एक्साइट होइए, फ्यूचर के लिए प्लान कीजिए, फ्यूचर के लिए कुछ सीखिए, क्रिएटिविटी को फॉलो कीजिए, वो सेल्फ एक्सप्रेस कीजिए अपने आप को इस म्यूजिक के थ्रू, ताकि जो है ना आप आ, अपने हार्ट चक्रा को ओपन कर सकें। तो ये रिलीज करना है आपको, ये लास्ट शायद दिया है उसने पकड़ा हुआ, तो इसको रिलीज करना है पानी में, you know वो रोना धोना, रिलीज इट. ये छोड़ दिया मैंने, बस पास्ट का पास में छोड़ दिया, अब मुझे नया दिया जलाना है अपने लिए, अपने फ्यूचर के लिए। तो ये release memories of love, past memories of love, जो पेन, जो दर्द, अब्यूज, उसको आपको छोड़ना है। ये देखिए, उसमें से निकलना है।
आगे बढ़ना है। वो टाइम एंड एनर्जी जो आप लोगों को दे रहे थे उनसे आगे बढ़ना है, पीछे मुड़ के नहीं देखना है। You know, uh, five of swords की एनर्जी जो, uh, खुद को डिसीव करना, खुद के ही, uh, एनर्जी को लो करना, बार बार खुद को ही हराना, वो टाइम और एनर्जी पास्ट में छोड़ देनी, उससे बाहर निकलना, उससे बाहर निकल रहे हो आप, उस दर्द से बाहर निकल रहे हो। अपनी स्वोर्ड्स को उठा के, you know, अपनी मेंटल एनर्जी को उठा के, अपनी थॉट्स को उठा के कि मुझे इस नेगेटिव एनर्जी में नहीं रहना है, मैं जा रहा हूँ यहाँ से, तो उस, उसको रिलीज कर रहे हो आप, इस इमोशनल रोने धोने से रिलीज <laughs> को आप छोड़ रहे हो और एक you know उस टाइम और एनर्जी को लेके फ्यूचर में जाना है आपको, प्रेजेंट में लिव करना है, प्रेजेंट में प्लानिंग करनी है अपने फ्यूचर के लिए और फ्यूचर के लिए सेव करनी है वो टाइम और एनर्जी। बहुत बहुत ब्यूटीफुल एनर्जी है क्योंकि ये बिग चेंज लेके आ रही है आपके लिए। तो कहीं ना कहीं आप क्रिएटिविटी पे काम करने वाले हो जो आपके लिए बिग चेंज क्रिएट कर सकती है, अबंडेंस क्रिएट कर सकती है आपके लिए। अगेन जो, um, सोलर प्लेक्सस चक्रा भी जो होता है वो क्रिएटिविटी का ही होता है, पैशनेट एनर्जी। और ये रिलीज कीजिए, आप ये रिलीज कर रहे हो फुल मून को, और अपनी थॉट्स जो आपकी वापस बार बार जो पास्ट में जा रही थी, पास्ट में जा जा के जो है ना वहीं पे एनर्जी आपका टाइम वेस्ट हो रहा था, उसमें से आपको रिलीज करके उसको छोड़ के पानी में बहा के you know पुरानी मेमोरीज को आगे निकलना है आप अपनी सोर्स को उठा के। Chakra clearing, Archangel Metatron, call upon me to clear and open your chakras using sacred geometric shape. तो मेटाट्रॉन को, अ, you know इस एनर्जी में शायद आप काफ़ी देर तक रहे हो, इस एनर्जी में, you know हार्ट चक्रा वाली एनर्जी में, जहाँ पे हार्ट चक्रा आपका ब्लॉक हुआ हुआ था, हर्ट हुआ हुआ था, तो यहाँ पे आपको चक्रा क्लियरिंग आर्केंजल मेटाट्रॉन को बुला सकते हो हीलिंग के लिए, अपने चक्रास की हीलिंग के लिए, क्लियर करने के लिए, ओपन करने के लिए चक्रास को, जो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो सकती है आपके लिए, जिससे आपके स्पिरिचुअल गिफ्ट, जो मैंने बोला कि म्यूज़िक आपका सोल पर्पस हो सकता है, तो वो, अ, गिफ्ट ओपन होने के लिए आपको अपने चक्रास को बैलेंस करना और क्लियर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। उसी, अ, उसी चक्रास के थ्रू जो है ना आपकी वो, अम, you know एट्थ चक्रा, ऊपर वाले चक्रा ओपन होते हैं, जब आपके नीचे से बेस चक्रा से जो एनर्जी पिक होती है ऊपर जाके, you know कुंडलिनी, तब आपके क्रिएटिव जो है ना गिफ्ट ओपन होते हैं। जब कुंडलिनी बनती है, जो बेस चक्रा से उठती है, जो बेस चक्रा पे बैठी हुई है और वो जाके ऊपर क्राउन चक्रा पे खुलती है, तो आपको नए नए आइडियाज़ मिलते हैं, किस तरह से आप क्रिएटिविटी में को फॉलो कर सकते हो अपने। तो यहाँ पे देख लेते हैं एक हिडन ट्रुथ आपके लिए, pile 3।
When you eat with anger or worry, even the healthiest food would irritate your stomach. तो कईयों को यहाँ पर अपने स्टमक का ध्यान रखने, अपने पेट का ध्यान रखने की ज़रूरत है। तो कहीं जो है ना यू नो चिंता में खाते हैं, स्ट्रेस में, एंगर में, वरी में, दिमाग में कुछ और चल रहा है, जैसे यहाँ पे दिखाया भी हुआ है फाइव ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी, खुद को ही दुखी करना, यू नो खुद और टाइम और एनर्जी अपनी वेस्ट करनी। तो वो सेम चीज़ कि वो एंगर जो पास्ट को लेके है, वो स्ट्रेस, वो वरी जो आप कैरी कर रहे हो, उससे जो है ना आपकी हेल्थ, आपका पेट जो है ना इरिटेट हो रहा है वो, क्योंकि आप चाहे हेल्दी फूड खा रहे हो, आप डाइट का बहुत ध्यान रख रहे हो, पर किस एनर्जी में खा रहे हो, किस फीलिंग से खा रहे हो, तो इसको वॉच आउट। जब आप खा रहे हो ना, तो पहले अपने आप को लंबे लंबे सांस लेके आपने डीप ब्रीदिंग करके अपने आप को शांत करना है और फिर पूरा फोकस करना है, खाने को एंजॉय करना है, एक एक बाइट के साथ उसको ग्रेटफुल होना है और जो है ना इंजॉय करना है फूड को। वो आपको सेटिस्फैक्शन भी देगा और बहुत ज़्यादा जो है न्यूट्रिएंट्स आपको यू नो वो प्रॉब्लम्स जो है वो जो बॉडी फिजिकली प्रॉब्लम्स जो होती हैं उनसे आपको राहत मिलेगी। तो इस चीज़ का प्लीज़ ध्यान रखिए। एंगर में हम लोगों को गुस्से या स्ट्रेस में कभी भी फूड नहीं खाना चाहिए। तो पहले पहले क्लियर कर लीजिए थॉट्स को, अपने दिमाग को, और फिर फूड खाइए। थोड़ी हैप्पी एनर्जी में आपको फूड खाने की ज़रूरत है, ग्रेटफुल होने की ज़रूरत है। हर एक की थाली में खाना नहीं होता, बहुत सारे लोगों को तो एक टाइम का खाना नसीब नहीं होता। So we have we should be grateful जो भी हम लोगों को मिल रहा है खाने के लिए। So thank you, thank you, thank you so much for watching pile three. Please like, share, subscribe जरूर करें मेरे चैनल को और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आपको ये रीडिंग कैसी लगी है। और अगर आप टैरो सीखना चाहते हैं मुझसे लेवल वन, टू या थ्री, जिसके सर्टिफिकेट्स भी अवेलेबल हैं, इंग्लिश और हिंदी में अवेलेबल हैं, और personal Reading चाहते हैं तो मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं angelguidance2020@gmail.com पर, जो हमेशा ही ईमेल एड्रेस मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया होता है। Thank you, thank you, thank you so much for watching and bye for now.